प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आप सभी अपनी एनर्जीज़ में बहुत सारे चेंजेस देख पा रहे होंगे, जो कि आप सभी को पता होगा कि क्यों आप एनर्जी को इस तरह की फील कर रहे हैं, जो कि मैं भी बताने वाली हूँ। जैसे कि 11 तारीख से हमारा नया एनर्जी, नया पोर्टल, जैसे कि पोर्टल खुला ही हुआ है, लेकिन नया पोर्टल इसलिए क्योंकि ये जो पोर्टल था बन बन का, यहाँ से लेके यहाँ तक बहुत सारी एनर्जी आपने बहुत फ्लो में फील की, बहुत बॉडी का फ्लो आपने देखा, एनर्जी का फ्लो देखा एंड इन्वायरमेंट का भी फ्लो आपने चेक किया होगा। इसके साथ साथ में अब आप चेक करने वाले हैं अपने इनर एनर्जी की फ़्लो को, और ये फ्लो जो है आप दोनों के कनेक्शन को बहुत क्लोज में लेके आने वाला है। तो यहाँ पे थोड़ी सी एनर्जी ना आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही होगी या मे बी आपको सूट नहीं कर रही होगी। ये थोड़ा सा बदलाव है, थोड़ी सी चेंजिंग आपके साथ में रेजोनेट या आपके मन के मुताबिक रेजोनेट नहीं कर रहा होगा। तो जैसे कि न्यू मून भी शुरू हो रहा है और साथ में पोर्टल की भी एनर्जी है, तो आपकी एनर्जी किस तरह से चेंजेस ले रही है एंड कैसे करवट ले रही है, ये मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले बात करूँ आपके चक्रास को लेकर के, तो आपके चक्रास में सबसे ज़्यादा जो हाईलाइट हो रहा है एंड आपको इफ़ेक्ट फील हो रहा है, तो आपका है solar plexus and sacral and हल्का फुल्का यानी बहुत रेयर जो है वो रूट चक्रा है, क्योंकि अभी तक आपकी जो एनर्जी है रूट चक्रा से बहुत ऊपर उठ चुकी है। यानी कि अब तक बहुत आप लोगों ने काम किया, अपने बैलेंस पे किया, इनर वर्क किए, तो कहीं ना कहीं आपने अपनी एनर्जी को एक लेवल पे शिफ्ट कर लिया है। लेकिन कुछ ऐसी एनर्जी है जिनकी, या मैं ये कहूँ कुछ सोल ऐसी हैं कि जिन्हों की, जिन लोगों की एनर्जी सोलर प्लेक्सिस पे जाके अटकी हुई है, जहाँ पे आपको बहुत पेन फील हो रहा है, टमी से रिलेटेड आपको इश्यूज़ हो रहे हैं, डाइजेशन में प्रॉब्लम आ रहा है या भूख में प्रॉब्लम आ रहा है, ये कुछ ऐसी सिस्टम्स आपको बहुत ज़्यादा फील हो रहे हैं। तो आपके लिए सबसे पहले ये मैसेज है कि आपको अपने रूट चक्रा की एनर्जी तो आपने बैलेंस की है, सैक्रल की भी की है, फियर एंजाइटी आपके दूर हुए हैं, लेकिन अब आपको ना अंदर से स्पिरिचुअल लाइफ का जैसे कि एक नया चस्का सा लग गया, एक नई सी एनर्जी आप फील कर पा रहे हैं। बट इसके साथ साथ में आपको फिजिकल भी प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कि आपको टमी से रिलेटेड। तो आपके लिए यही है कि आपको अपनी सोलर प्लेक्सिस से एनर्जी को हार्ट चक्रा पे शिफ्ट करना है, और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जो पोर्टल है हार्ट चक्रा को सेंटर पॉइंट से कनेक्टेड करके आप दोनों की एनर्जी को, आप दोनों की सोल को सेंटर पॉइंट के साथ साथ आप दोनों की सोल को मर्ज भी करेगा। तो आपको क्या करना है कि आपको ना अपनी सोलर प्लेक्सिस की एनर्जी को हार्ट चक्रा पे शिफ्ट करना है। अब मैं बात करूँ यहीं पे दूसरे उन लोगों की जिनकी एनर्जी क्राउन चक्रा पे बहुत ज़्यादा फील हो रही है, क्राउन पे हेडेक हो रहा है एंड क्राउन के साथ साथ आपको बॉडी पेन भी हो रहा है। आपको ऐसा भी लग रहा है बॉडी में जैसे बहुत हीट हो रहा है, फीवर हो रहा है, या फिर आपको बहुत ज़्यादा, अगर आपने अपना फेस चेक किया हो, अगर आपका ध्यान हो तो आपकी जो आँखें हैं बहुत सूजी सूजी फील हो रही होंगी। आपका फेस का जो लुक है ना बहुत डिफरेंट लेवल का आप देख पा रहे होंगे। हालांकि आपके फेस पे बहुत एक सुंदर सा ग्लो है, अच्छा है, लेकिन उसके साथ साथ में एक स्वेलिंग भी आप फील कर पा रहे होंगे। आपके फेस पे स्वेलिंग, आपके आईज़ पे स्वेलिंग एंड आपके पैरों पे, आपके हाथों पे स्वेलिंग आपको लाइट लाइट फील हो रही होगी। तो ये आपके लिए बिग कंफर्मेशन है कि आपकी जो एनर्जी है, यानी कि आपका जो क्राउन चक्रा है वो पूरी तरीका, पूरी तरीके से एक्टिवेट है एंड वो डिवाइन की एनर्जी को कनेक्ट कर रहा है एंड आपकी जो एनर्जी है वो यूनिवर्स की एनर्जी के साथ कनेक्ट हो रही है, अलाइन हो रही है। बट आपका फिज़िकल बॉडी उस एनर्जी को रिसीव करने के लिए या उस एनर्जी को सर्व करने के लिए, बैलेंस करने के लिए रेडी नहीं है। तो आपकी बॉडी पे थोड़ी सी ना आपको ये फील हो रहा है, या फिर आपको बहुत नींद तो आपको आ रही है, नींद के साथ साथ में ना आपको एक ऐसी नींद आ रही है जिसमें आप सो भी रहे हैं लेकिन नींद भी आपको लग नहीं रहा कि आप सोए हैं, आपको लगता है जैसे कि आप जागे हुए थे, यानी कि अन-, अचेतन वाली नींद है आपको, यानी कि जिसमें आप आधे जगे हैं एंड आधे बेहोशी में हैं। इस तरह की नींद आपको बनी हुई है। आपको साथ में कुछ लोगों को क्या हो रहा है ना कि किसी को बहुत जल्दी नींद आ रही है, और जैसे कि कोई जो है दो से तीन घंटे या मुश्किल से चार घंटे ही सो रहा है और उस चार घंटे में इतनी डीप नींद है कि बाकी की रात में नींद नहीं है। तो कुछ ऐसे सिस्टम्स जो आपकी एनर्जी में आप फील कर रहे हैं, तो इट मीन्स ये है कि आपका सोलर प्लेक्सस के साथ साथ आपका क्राउन चक्रा जो है वो पूरी तरीके से रिसीव कर रहा है डिवाइन की लाइट को, अपनी सोल की हाई वाइब्रेशन को एंड हाई फ्रिक्वेंसी को। बट आपका बॉडी जो है, आपका फिज़िकल बॉडी जो है उस चीज़ को रिसीव नहीं, रिसीव तो कर रहा है लेकिन उसको बैलेंस नहीं कर पा रहा है, उसको लेने के लिए एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है। तो देखो गाइस, आपके साथ में हो क्या रहा है ना कि आपको नींद भी आ रहा है, प्लस आपको मन भी आपका ख़राब हो रहा है कि मेरा ये काम रह गया, मेरा वो काम रह गया, मतलब अंदर से आप डिस्ट्रैक्ट भी हो रहे हैं और बॉडी चाहता है कि मैं रेस्ट करूं। तो आपके लिए यही है कि जिन लोगों को क्राउन पे ये एनर्जी फील हो रही है, बॉडी से रिलेटेड ये इशूज़ हो रहे हैं एंड मैंने जो आपको बताया अभी स्वेलिंग वाला, वो अगर आप फील कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली आपको रेस्ट की ज़रूरत है। आप रेस्ट कीजिए क्योंकि आपकी जो एनर्जी है वो रिसीव कर रही है। बहुत लेवल पे आपका डीएनए जो है वो बहुत सारी पावर को एक्टिवेट करते हुए रिसीव कर रहा है और जैसे जैसे आपका डीएनए एक्टिवेट हो रहा है, डीएनए एनर्जी रिसीव कर रहा है, यानी कि आपकी आउटर एनर्जी को रिसीव कर रहा है, कह सकते हैं कि हम आकाशिक एनर्जी को रिकॉर्ड कर रहा है। तो उसको रिकॉर्ड जब वो कर रहा है तो उसको सबसे ज़्यादा प्रॉपर रिलैक्स एनर्जी चाहिए, क्योंकि आप जो एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं उस एनर्जी को आप इधर उधर सोच में, ओवर थिंकिंग में या इधर से उधर जाने में या फिर ज़्यादा भारी भरकम वर्क करने में आप उस एनर्जी को वेस्ट कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है ना कि आपका जो बॉडी है वो चाहता है कि आप रिलैक्स करें, क्योंकि आपका जो डीएनए है वो आपकी एनर्जी को रिसीव कर रहा है। तो डीएनए को बहुत इनफ मात्रा में या बहुत सारी क्वालिटी में उसको एनर्जी की ज़रूरत है। अगर वो वर्क करेंगे, अगर आपका बॉडी वर्क करेगा या आप वर्क करेंगे तो वो एनर्जी आपके डीएनए तक पहुँच नहीं पाएगी, बहुत रेयर एनर्जी पहुँचेगी और फिर आपको वहाँ के आउटकम एंड वहाँ की जो आपकी पावर है, वहाँ की जो आपकी एनर्जी है वो एक्टिवेट होगी, यानी कि आपकी जो अंदर की एनर्जी है वो अनलॉक होगी। तो उससे अनलॉक होने के लिए आपको प्रॉपर एनर्जी रिसीव करनी ही पड़ेगी। और अगर ये नहीं करेगी, क्योंकि आपके साथ हमेशा यही होता है कि हर पोर्टल्स पे, हर न्यू मून फुल मून्स पे आपकी एनर्जी बहुत डाउन पड़ जाती है और आपका जो चक्रा है या फिर आपका डीएनए वो एक्टिवेट नहीं होता है, हो पाता है, जिसकी वजह से जो आपकी पावर है वो अनलॉक नहीं हो पाती है। और वो जब अनलॉक नहीं होती है और आधी अधूरी अनलॉक होती है तो फिर उसके आपको इफ़ेक्ट्स आपकी बॉडी को देखने को मिलते हैं एंड आपको मेंटली लेवल पे भी देखने को मिलते हैं। इमोशनली बहुत ज़्यादा आप कभी हाई कभी लो, कभी डिसबैलेंस या कभी बहुत अच्छे से आप अनकंडीशनल एंड पॉजिटिव वाइब्स में होते हैं, तो उसका इफ़ेक्ट इसीलिए होता है क्योंकि आपकी आधी अधूरी एनर्जी जब आप रिसीव करते हैं तो उसकी वजह से आपकी आधी अधूरी एनर्जी ही रीएक्टिवेट होती है या अनलॉक होती है। तो राइट नाउ आपको जितना हो सके रेस्ट कीजिए, अपने आप को रिलैक्स रखिए, क्योंकि आपको बहुत ज़रूरत है इस डीएनए की एनर्जी को एक्टिवेट करने का, क्योंकि यहीं से अब वो विजडम एक्टिवेट होगा, वो नॉलेज एक्टिवेट होगी जो इस इनकारनेशन के लिए या फिर कह सकते हैं कि इस आगे की स्टेज के लिए आपको नए प्लेटफॉर्म एंड नई एनर्जी के साथ में आपको काम करना है। जैसे कि मैं पिछली वीडियोस में बोली हूँ कि किसी ना किसी को यहाँ पे चूजेस मतलब चूज़ किया जाएगा, चूजन वन की कैटेगरी में आएगा, यानी कि आपको सेलेक्ट किया जाएगा एज ए दूसरे की पर्पस के लिए एंड दूसरे की हेल्प के लिए एंड सोल पर्पस के लिए। तो I don't know वो कौन कौन हो सकता है, कौन कौन नहीं है, बट आपको रेडी रहना ही होगा। अगर आप अपनी एनर्जी को अच्छे से अनलॉक करते हैं तो आपके लिए ही अच्छा है, क्योंकि आगे वाले सॉरी आने वाले समय में आपका रीयूनियन एंड लोगों की हेल्प जो है बहुत जुड़ने वाली है। तो आपके लिए ये करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको एक स्टेज से निकल के दूसरे स्टेज में जाना ही है। जब दूसरे स्टेज में जाना है तो थोड़ा सा तो काम हमें करना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है ना कि जब आधा अधूरी कोई चीज़ हम लाइफ में करते हैं तो वो प्रॉब्लम ही करती है, क्योंकि फिर हमें हमारे मन में उसको ना करने का गिल्ट बना रहता है। तो अच्छा है कि आप उस गिल्ट में ना जाएँ, क्योंकि आपकी एनर्जी चाहती है इस टाइम प्रॉपर रिलैक्स, क्योंकि आपका जो डीएनए है वो बहुत सारी एनर्जी को कंज्यूम कर रहा है एंड वो कह सकते हैं कि वो चार्ज हो रहा है या उसको चार्जिंग पावर यूनिवर्स के थ्रू मिल रही है। तो आपको ज़्यादा अपने थॉट्स पे काम नहीं करने हैं, ज़्यादा ओवर थिंकिंग, ओवर रिएक्ट नहीं करना है, उसमें टेंशन में अपनी एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है। जो एनर्जी आपको मिल रही है, जिसके लिए मिल रही है, जिस पर्पस के लिए आपको मिल रही है, उसे वहाँ तक जाने दीजिए एंड अपने आप को कनेक्टेड रखिए। जैसे कि मैंने कहा कि जिसको भी सोलर प्लेक्सस पे प्रॉब्लम हो रहा है कि आपको ज़रूरत है उस एनर्जी को आगे ले जाने की, पहले हार्ट चक्रा पे कनेक्ट कीजिए, हार्ट से हार्ट चक्रा से फिर आपको क्राउन चक्रा पे लेके जाना है। जैसे ही क्राउन चक्रा से आप कनेक्टेड होंगे, आप यूनिवर्स की एनर्जी को अपने अंदर धारण करेंगे, अपने अंदर रिसीव करेंगे और वही एनर्जी आपके डीएनए को एक्टिवेट करेगा। और डीएनए जैसे ही आपका एक्टिवेट होगा तो आपकी old skin, old pattern, old जो शेड्यूल था वो सब कुछ रिलीज़ होगा एंड नया पैटर्न, नई एनर्जी एंड नई चेतना के साथ में फिर से आप रीएक्टिवेट होकर के आगे आएंगे। यानी कि कह सकते हैं कि एक इम्पैक्ट के रूप में बाहर आएंगे, एक वॉरियर के रूप में आप बाहर आएंगे। तो उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है। तो I hope आपको समझ में आया हो इस new portal and new moon की एनर्जी की जो एक छोटी सी नींव है वो मैं आपको समझा चुकी हूँ कि इस तरीके से ओपन हो रहा है। एंड इसका जो आ, कह सकते हैं इंटेंस जो है आपके एनर्जी को रिएक्टिवेट करने का है, आपके पावर्स को रिएक्टिवेट करने का है एंड आपके डीएनए को एक्टिवेट करने का है। तो रेडी हो जाइए अपनी एनर्जीज़ को एक्टिवेट करने के लिए। तो जो भी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। साथ में मेरे इलेवन यानी न्यू मून से मेरी नई क्लासेस शुरू हो रही हैं जो कि ग्यारह से है, जिसमें सात दिन का क्लास होगा हमारा, जिसमें सेवन चक्रास पे हम पूरी तरीके से वर्क करेंगे, हील करेंगे, क्लींजिंग करेंगे, बैलेंसिंग करेंगे and DM&DF merging वाली भी करेंगे एंड मिरर एनर्जी करेंगे। बहुत सारी एनर्जीज़ के साथ में हम वर्क करेंगे, लेकिन ये सिर्फ सात दिन का रहेगा और सात दिन के अंदर मैं आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसे बताऊंगी ताकि आप इन्हीं चीज़ों के साथ आप अपने बहुत लाइम तक, मतलब लॉन्ग टाइम तक का आप इनर वर्क कर सकते हैं। मतलब आपको ज़रूरत नहीं है कि आपको महीनों तीन महीनों तक किसी की क्लास ज्वाइन करनी पड़े, बल्कि आप बेसिक सी चीज़ों को आप कर लोगे तो आप इन्हीं से अपने अंदर के चक्रास एंड अपनी एनर्जी को बैलेंस कर सकते हैं। साथ में मेरी एंजल एंजल Workshop Classes भी शुरू हो रही हैं, जिसमें मैं आपको लर्न कराऊंगी एंजल के साथ कैसे कनेक्ट होना है, कैसे आपको उनके साथ कनेक्ट होकर अपने आप को प्लस दूसरों को कैसे हील करना है। इसके साथ विद आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। ये वन मंथ का कोर्स है, ये भी आप मेरे साथ कर सकते हैं। एंड रेकी हीलिंग भी मैं कराने वाली हूँ। तो रेकी हीलिंग में सिर्फ मेरा यही है कि मैं दस लोगों के साथ ही जुड़ूंगी, यानी कि दस लोगों को ही मैं रेकी सिखाऊंगी और उसके अलावा ज़्यादा स्टूडेंट्स मैं नहीं लूँगी। तो जिसको भी ज्वाइन करना है वो एक बार मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इसी के।